बुट मॉनिक और फ्यू, ट्वेल्थ फिजिक्स के अंतरगत, आज हम बात करने जा रहे हैं धारा के चुम्ब के प्रभाव के अंतरगत, अगली कड़ी की बायो सेवर्ड कर नियम के यूज करते हुए हम विभिन प्रकार के चालकों के लिए चुम्ब की शित्विति प्रता क कत्ति ही हम देखा तो आज के वीडियो में हम देखने जा रहा है जो कि वृत्ते तो मान लेते हैं कि यह उसका आज है तो इस इत्तकार कुंडली में जैसे ही धारा प्रवाहित करते हैं, तो इसके अंदर हमको पता है कि एक समान चुमे की ये शेत्र उत्पन्न हो जाता है, और हमें बायोसेवट का नियम का यूज़ करना है, चुकि बायोसेवट का नियम किसी अलपांस के कारण है, तो इसके किस बायोसेवट की नियम से, अलपांस के कारण केंद्र को पर उत्पन चुमे की शेत्र की तीवरता, बीबी इस इकल टू मिन जीरो अपन फूर पाई, आइडियल साइन थीटा अपन आर्का स्केर, तो आइडियल जो थीटा है, वो ये कोड है, थीटा की जो अलपांस जो है, बिंदू के इंद्रे से जो कोड बनाता है, उसको थीटा का जाता है यहां पर, तो डिवीज इवन विजरो पर प्रूपाई एडियल साइन थीटा बना का इसकर, अब अगर मैं इस थीटा की बात करूँ, तो यहां हमें इस पर्ष लिखा खीजते हैं, और इस पर्ष लिख हमें 90 कमान होता है 1, तो इस आधार का डिवी इस इकल टू, मुझ जीडो अपन फोर पाई, आई डियल अपन आर का स्वेर, अब हमें संपूर्ण विर्ता का लूप या विर्ति कुंडली के लिए चुमेकिशेदी की तिवर्ता का निलाण करना है, इसलिए हम क्या कर देंग जिससे संपूर्ण विर्ति लूप की तिवर्ता निकल दाएगे, तो संपूर्ण विर्ति लूप के लिए, संपूर्ण विर्ति लूप के लिए, बी इस इकल टू, हम समाकलब कर देंगे, डी बी का, तो डी बी का समाकलब करते हैं, यहां पर डी बी का जो मान के, मुझ जी E2DL यहाँ पर R जू है वो constant है पिछले के सिसमें R constant नहीं था इसलिए समाखलण से बाहर नहीं आपा रहा था किन्तु यहाँ पर R constant है क्यों को कि वृत्त की जो त्रिचिया वो कभी भी परिवर्तित नहीं होते किसी भी स्था में परिवर्तित नहीं होती लूप की जो संपुर्ण लंबाई है कहीं न कहीं उसके परीथी के एक्वेलेंट हों की या यह कहा जा सकता है कि dm is equal to 2πr अगर ऐसा है तो उस इसी ती में mu0 upon 4π i upon r का square into 2πr तो इस आधार पर हमारे पर जो सुतुर निकर का सामने आता है में 0 upon 4π 2πr 2πi upon r एक r यहां से cancel हो जाएगा तो में 0 upon 4π 2πi upon r या यह बोला जा सकता है कि यदि कुंड़ी में कुंड़ी या फिर लूप में फेरो की संख्या small n हो तो कहने का मतलब यह तो हम एक लूप को swap के थे इस प्रकार अगर इसे बहुत सारे फेरे लपेटी जाएं इस प्रकार से यहां पर जो फेरो की संख्या शुकी जारी है वो मान लेते हम small n है अगर फेरो की संख्या small n है तो एक लूप के कारण इतना इफेक्ट पढ़ रहा है तो n लूप के कारण मिश्चित तौर भी बराबर हो जाएगा इसको और कैंसल करके हम रिख सकते हैं तो यह तिप्रता हो जाएगी वित्ति लूप के अंदर उत्पन चुम्ड़की जिप्रे की तिप्रता का